हाई गाईज मैं हूँ जैनी आपकी ट्रेनर और आप मुझे देख रहे हैं लर्न एक्सपर्ट जहां आप सीखते हैं इंग्लिश थ्रू हिंदी दोस्तों मनी याने पैसों का कितना इंपोर्टन रोल होता है लाइफ में बहुती ज्यादा राइट हम काम उसी के लिए करते हैं हम अपनी लाइफस्टाइल जो भी थोड़ी डेवलप करते हैं स्टैंडर बढ़ाते हैं उसी की विज़ा से बढ़ाते और उससे जुड़ी कितिनी बाते हम एवरी डे में ही कर लेते हैं इससे रिलेटेड भी इंग्लिश लाइज में एक्स्प्रेशिंज और बहुत बहु होते हैं जो आपकी बात को बहुत ही एक्सप्रेसिव दिखाएंगे साथ ही साथ आप कुछ नया भी सीख जाएंगे दोस्तों जब आप यह बोलते हैं तो बहुत ही स्मार्ट लगता है आपको लगता है कि मैं इडियम हमेशा क्यों ऐसे हमें याद करने चाहिए लिकिन यह बहुत ही इंप्रेसिव बनाता है अपकी बात को जैसे मैं हमेशा कहती हूं कि इसका बहुत इंपोर्टन रोल होता है कॉन्वर्जेशन को बढ़ाने के लिए और साथ ही साथ आप एक लाइन में आप बहुत सारी चीजे कह जाते हैं जो कि बहुत ही अच्छा तरीका है किसी आप इसका ये मतलब नहीं है इसका मतलब है कि कोई काम गलत हो जाना जो आपको लगा हो कि गलत नहीं होगा जैसे कहीं पैसे इंवेस्ट करने के बाद पैसे डूब जाना या फिर किसी ऐसे इंसान को सपोर्ट करना जो हार गया या फिर किसी ऐसे इंसान को दे देना जो पै से सारी situations में ऐसे idioms का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि मैं एक्जामपल देती हूँ, When I voted for him, I was convinced that he would win but I bet on the wrong horse. यानि कि जब मैंने उसके लिए वोट किया था, तब मुझे यकीन था कि वो जीतेगा पर मैंने गलत जगा support कर दिया. एक और एक्जामपल देखिये, I invested in shares and I had to face a big loss. I bet on the wrong horse. यानि कि मैंने shares में इन्वेस्ट किया और बहुत बड़ा नुकसान जेला, मैंने गलत जगह पर पैसे लगा दिये. तो दोस्तों आपसे जब ऐसी कोई गलती हो जाए, जहाँ पर आपका नुकसान हो रहा है और आपने expect ने कि होगा, तब आप इस इडियम का इस्तमार कर सकते हैं. अगला है, to make a quick buck. दोस्तों, इस इडियम का मतलब होता है, जल्दी से खोप सारे पैसे कमाना, जो जादा तर या तो अलग काम करके कमाय जाते हैं, या इसे काम करके कमाय जाते हैं, जो illegal होते हैं जो बहुत डिजहोंजश्टी से आपको करना पढ़ता है, जो बहुत गलत होता है, in short. चले जैसे कुछ examples की द्वारा मैं समझाती हूँ She never likes to make a quick buck with dishonesty. I like her. यानि की वह बहिमानी से पैसे कमाने में यकीन नहीं करती. या तो फिर कोई अगर आपको लड़की के बारे में बोलना है तो आप बोलेंगे नहीं करता और मुझे वो पसंथ है. भाई मुझे भी ये quality पसंथ है. लीगली काम करिये और कमाये. You can't make a quick buck for so long using illegal ways. तुम बहुत लंबे समय तक illegal तरीकों से पैसे नहीं कमा सकते. They are more interested in making a quick buck than helping people. वो लोग जल से जल पैसा कमाने में जादा इंटरेस्टेड हैं रादा दन की लोगों की help करने में. ठीक है. समझ में आया. ऐसे मैंने आपको अलग-अलग situations देगे हैं. जहां पर भी आपको लगे कि ऐसा कुछ situation आप फिट कीजिगा. अगली एडियम है. ये मेरी फेवरिट है. लुक लाइक अ मिलियन डॉलर्स. लुक लाइक अ मिलियन डॉलर्स. दोस्तो ये एडियम आप किसी की तारीफ करने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं. जब आपको कोई ऐसा देखिए जो बहुत ही सुन्दर लग रहा हो, बहुत ही प्यारा लग रहा हो, जिसने याँ तो हो सकते बहुत अच्छे कपड़े पैने हो, तब आप किसी को कॉम्प्लिमेंट करने के लिए इडियम का इस्तमाल कीजेगा. For example, तो मिस ड्रेस में बहुत अच्छी लग रही हो. दोस्तों, आप ये कॉम्प्लिमेंट के लिए यूज कर सकते हैं, उन्हें तो अच्छा लगेगा ही, और इतनी अच्छी इडियम यूज करने से आपका इंप्रेशन भी जम जाएगा, आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, भही सामने वाली खुछ भी हो जाएगी, इस इडियम का यूज किसी को पैसे सेव करने या फिर खर्च कम करने की सला, अट client के लिए किया जाता है, जैसे हिंदी में कहते हैं फिर घर्चों पर लगाम कसना, ठीक उसी का मतलभ है ये, ठीक है, और दोस्तों उसके पहले में बता दूं कि ध्यान रगना कि इस इडियम म एक verb है. ठीक है? For example, I have had to tighten my belt since I lost my job. मुझे अपने खर्चों पर कम करना ही पड़ेगा या तो मुझे अपने खर्चों पर लगाम कसना ही पड़ेगा क्यूंकि मेरी जॉब नहीं है. या तो फिर आप ऐसे बोल सकते हैं, My husband has told me to tighten my belt as I am spending more money than I am earning in a month. मेरे हस्बन ने मुझे बोला है कि अपने खर्चों में कमी लाओ या तो अपने खर्चों पर लगाम कसो क्यूंकि तुम जितना कमा रही हो उससे जादा तो तुम खर्च कर रही हो. यह तो गलत बात है. लेकिन अगर आपको इस तरह की एड्वाइस देनी है तो आप डेफिनिटली इस इडियम का इस्तमाल कीजिएगा. एक और देख लीच एग्जांपल, हमारी कंपनी पैसे बचा रही है एंपलोई को बोनस के पैसे ना दे कर. बाइंग अ न्यू कार हमारे काफी पैसे लग गए हैं इसका मतलब है कि हमें हमारे अगले कुछ महीनों तक अपने खर्चों में कटौती करनी पड़ेगी. दोस्तों, कितने लोगों के साथ यह सा होता है? मेरे साथ तो होता है कि अगर एक महीने में बहुत कर्चा हो गया, तो मुझे दूसरे महीन है. अगला है, to work for peanuts. इस इडियम का मतलब होता है कि कम सालरी में काम करना, यानि अपने क्षमता के अनुसार पैसे ना मिलना. अगर आप कोई काम करते हैं, उसके लिए आपको कम पैसे मिल रहे हैं, तब आप इस इडियम का इस्तमाल कर सकते हैं. हो सकता है, बहुत टैलेंट हैं, लेकिन आपको अपने टैलेंट की हिसाब से पैसे ने मिल रहे हैं, तो आपकी सालरी में आपकी इंक्रिमेंट होनी चाहें, लेकिन फिर भी ने मिल रहे हैं, कई बार ऐसा होता है, तो तब आप इस इडियम का इस्तमाल कर सकते हैं, एक्जाम्पल देखिये, I am working for peanuts here, I need to change my job, मैं यहां बहुत कम पैसों में काम कर रहा हूं, मुझे जॉब बदलनी है, या फिर, I need a raise, I am sick of still working for peanuts after three years, मुझे salary में रेस चाहिए, यानि की बढ़ोतरी चाहिए, मैं थक चुकी हूँ तीन सालों से एक ही सालरी में काम करते हुए, समझ में आया दोस्तों, बहुती अ और काफी बढ़िया तरीका है अपनी पूरी बात कह देने का, दोस्तों, I am sure आप lesson definitely समझ रहे हैं, enjoy भी कर रहे हैं, अगला इडियम देखते हैं, कौन सा है, अगला मेरा फेवरिट है, जो कि है, to be flat broke, to be flat broke, दोस्तों, इस इडियम का use आप तब कर सकते हैं, जब आपके पा काफी सारे deductions हो जाते हैं, और हमारे पास end of the month में कुछ नी बचता, तब आप कुछ इस तरह के phrases, आप सुनिये, हो सकता है, कुछ रिलेट कर पाएं, जैसे कि, I can't afford to go on holiday this year, I am flat broke, मैं इस साल holiday पर नहीं जा सकता, मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं है, या फिर, I can't help you, I am flat broke मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता, मेरे पास बिल्कुल पैसे नहीं है, मेरे पास ही पैसे नहीं, तो मैं तुम्हारी के मदद क्या करूंगा, राइट? दोस्तों, ये थी हमारी कुछ बहुती बढ़िया idioms, ऐसी 6 money idioms मैंने आपको बताई हैं, जो different situations में आप यूज कर सकत और शेर कीजिएगा, और आपके कोई दो favorite idioms हमें comment box में लिखके बताईगा, मैं जरूर देखूंगी, मैं आप से मिलूंगी बहुत ही जल्दी किसी और नई दिल्चस्फ lesson के साथ, but till then, keep practicing, keep smiling and take care, bye. झाल